अरे मैं तो छोड़िए, तेजस्वी यादव जी के पास इतना उन पर केस इन लोगों ने लाद रख के रखा है। बत्तीस बरस का लड़का नहीं डरा और उसने ताकत दिखाई और वो मर्द की तरह आगे खड़ा रहा। हमने कहा कि हमारे पास पचहत्तर परसेंट, उनके पास पच्चीस परसेंट है, तो कैसे जीतेंगे?
हाँ।
देखिए अब आरसीपी सिंह का कोई काउंट है, कोई उनके बारे में बात करना नहीं चाहता। जासूस का जब काम खत्म, जासूसी का काम खत्म।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। क्या नीतीश कुमार भाजपा को धोखा देकर के महागठबंधन में आए हैं? क्योंकि लगातार भाजपा का कहना है कि नीतीश कुमार सत्ता के लिए और आने वाले समय में प्रधानमंत्री बनने के लिए अपने पुराने गठबंधन को धोखा दिया है। मेरे साथ JDU के राष्ट्रीय महासचिव हर्षवर्धन सिंह हैं। जिस तरीके से भाजपा आप लोगों के ऊपर धोखा देने का आरोप लगा रही है, उनका कहना है कि आप लोग 24 का सपना देख रहे हैं।
देखिए सौरभ जी, मैं मैं इतना बताना चाहूँगा कि हमारा और उनका गठबंधन ऑलमोस्ट तेईस चौबीस साल रहा, सारे मिला के, बीच में कुछ दिन को छोड़ा जाए तो सारे चौबीस साल रहा।
जी जी। जी
चौबीस साल में उन लोगों को समझ में नहीं आया, इतना दिन से चल रहे थे कि नीतीश कुमार जी धोखा देते हैं कि नहीं देते हैं। नीतीश कुमार जी के साथ काम कर रहे थे, नीतीश कुमार जी के आगे पीछे कर रहे थे। नीतीश कुमार जी जब सब, जब पूरे ताकत में होते थे तब भी आपके साथ होते थे।
जी।
और मैंने देखा जब चौदह पंद्रह के बाद जब हटे थे नीतीश कुमार जी, पंद्रह की जीत हुई थी महागठबंधन की, तो उस समय नीतीश कुमार जी को इकहत्तर, इनको तिरपन सीट थी।
जी।
मैं सीटों पे या जगहों पे नहीं जा रहा हूँ, हर की क्यों, क्यों कहाँ गया इसको बहुत नेता लोगों ने बोला है।
जी।
मैं ये बोलना चाहता हूँ कि आप या तो आपकी समझ कम है
भाजपा की समझ कम है
कि आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आप जब लेके उनको आए उस समय आपको नहीं समझ में आ रहा था कि सत्ता के लोभी हैं कि नहीं हैं।
हाँ।
जब वो गए तो आपको नहीं समझ में आ रहा है, अब, अब आपको समझ में आ रहा है कि सत्ता के लोभी हैं। नीतीश कुमार जी ने सत्ता को हमेशा लात मारा है, सत्ता उनके पीछे आई है, वो सत्ता के पीछे कभी नहीं आए हैं।
नीतीश कुमार कुर्सी के पीछे नहीं जाते हैं।
नहीं, जब लालू जी को छोड़ा था तो वो मंत्री थे और रोड पर स्ट्रगल किया, स्ट्रगल किया और उस ताकत के बाद वो देश में मंत्री बने। जब नीतीश कुमार जी ने एज ए मिनिस्टर किस आदमी ने छोड़ा है, इनके आदमी ने एक दिन की कुर्सी, एक दिन की मुख्यमंत्री के कुर्सी के लिए सारे के सारे नेता जो भाषण दे रहे हैं वो जमीन पर गिर जाएंगे, किसी का भी पैर छू लेंगे।
जी।
मैं ये पूछना चाहता हूं कि कौन आदमी है जो अपना पद छोड़ के दूसरे को जीतन राम मांझी को बनाया और जीतन राम मांझी को इन लोगों ने मैनेज करना शुरू कर दिया, जीतन राम मांझी को उनके खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया और उनको कहा कि तुम सत्ता में आ जाओगे, मैं तुम्हारे साथ मिलकर सरकार बना लूंगा, तुम मेरे साथ आ जाओ। ये बात झूठ है क्या? मेरे मुंह पे कहे कोई? जीतन राम मांझी को सपोर्ट किया आप लोगों ने और नीतीश कुमार के खिलाफ भड़काया, ये गलत है क्या? तो आप सत, उन्होंने पद छोड़ा, उन्होंने सत्ता छोड़ी, आप एक दिन का सत्ता छोड़ेंगे क्या? उस समय भी दो दो ढाई साल बचा हुआ था।
तो इन्होंने सत्ता छोड़ा। आप किस तरह की बात करते हैं सौरभ जी कि उन लोगों को, इन लोगों के पास क्या मुंह है? ये लोग हमेशा हमेशा सत्ता के साथ रहे। हाँ, मैं ये जरूर कहूँगा कि जो सत्रह साल से ज़्यादा समय उनके साथ गुजरा, जो आदरणीय अटल जी थे जब, तो अटल जी का तरीका ये था कि गठबंधन को मजबूत करके वो छत्तीस पार्टियों के साथ सरकार चलाए थे।
जी
इनके साथ जब ये शुरू हुए तो कितनी पार्टियां थीं और आज इनके साथ कितनी पार्टियां हैं? हर पार्टी को खा जाने का, हर पार्टी को दबा के रखने का, हर पार्टी के लोगों पर ईडी सीबीआई कराने का कि वो उनके आगे दबे रहें, इससे सारे पार्टियों ने छोड़ दिया, निजात पा लिया। और अगला चुनाव में इनके साथ एक गठबंधन नहीं करेगा कोई भी।
जी।
इनके साथ गठबंधन करेगा तो जानता है कि या तो मुझे खा जाएगा या ईडी सीबीआई से दबा के रखेगा। ये तो अच्छा स्टाइल है कि माई वे या स्काई वे, आप या तो मेरे साथ रहिए या जेल में रहिए। आप ईमानदार हमेशा कोई भी आदमी, हमने कोई गलती नहीं की है इसलिए हम कोई जेल जाने का इनके पास कोई स्कोप नहीं है, लेकिन उठा के बंद करना तो इनके बड़ी आसानी सी बात है, किसी को भी बंद कर देंगे।
आप लोग जेल जाने के लिए तैयार? आप लोग डरे नहीं?
क्यों अरे डरे होते तो फिर हम सरकार कैसे बना लेते? अरे मैं तो छोड़िए, तेजस्वी यादव जी के पास इतना उन पर केस इन लोगों ने लाद रख के रखा है, वो बत्तीस बरस का लड़का नहीं डरा और उसने ताकत दिखाई और वो मर्द की तरह आगे खड़ा रहा, तो हम लोग क्यों डरे? हम लोगों पे तो कोई केस नहीं ना, हम लोगों ने कभी कोई गलत काम किया है।
भाजपा के ऊपर आप लोग लगातार ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी में दखलंदाजी थी, तोड़ने की कोशिश थी। भाजपा के लोग कह रहे हैं कि चाहे तो मिनट भर में जदयू को तोड़ देंगे।
अरे भैया तो तोड़ लिए होते, आप तो जरूर तोड़ना चाहते थे। और आप एक पार्टी को तोड़े हैं क्या? अभी एकनाथ शिंदे को के, के साथ मिलकर आपने शिवसेना को नहीं तोड़ा है क्या? आप क्या बात करते हैं? हम मेरे साथ चुनाव लड़े, हम लोग एक साथ चुनाव लड़े, चुनाव करके जीतने के बाद सात सीट हमारी जीती अरुणाचल प्रदेश में। साथ में हम लोगों ने इनको बिना सशर्त, मतलब बिना शर्त, कोई सशर्त नहीं, बिना शर्त उनको सपोर्ट कर दिया। मेरे छह विधायक लेके चले गए। क्या बात करते हैं? ये क्या है? आपकी सरकार तो चल रही थी, आप उसमें से छह तोड़े, आपका ईमान का पता चलता है कि आपके, आपका ईमान कितना साफ है अपने सहयोगियों के साथ।
ईमान साफ नहीं है भाजपा का।
अगर साफ होता तो कैसे, क्यों तोड़ते? क्या जरूरत थी? जब हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपके साथ बैठे हुए हैं, आपके साथ, तो आप, आप इसका मतलब अपने पीठ में खंजर होगा। आप
भाजपा वाले सड़क पे हैं।
भाजपा वाले सड़क पे इसलिए हैं कि उनके पास कोई बात नहीं है, कोई मुंह नहीं, उनके लोग ऐसी ऐसी बात कर रहे हैं।
उनके नेता इस तरह की बात करते हैं। आश्चर्य लगता है कि कोई पांच आदमी कहता है कि पांच तरह के लोग बोल बताते हैं कि भैया इनको उपराष्ट्रपति बनना था इसलिए छोड़ दिया। कोई कहता है कि पीआईएफ या जो पार्ट पीएफआई के साथ था इसलिए छोड़ दिया।
पीएफआई
कोई ये कहता है कि सत्ता के लोलुप थे। अरे वो तो मुख्यमंत्री थे, ऐसा तो नहीं था कि वो गए मुख्यमंत्री बनने के लिए, कोई डिप्टी चीफ मिनिस्टर थे या जो भी थे, इसलिए वो मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री चला रहे थे और मुख्यमंत्री चलाने के बाद गए। इसका मतलब आप लोगों की अपनी गलती को गिनिए। सबसे ज़्यादा जरूरी है भाजपा के लोगों को अपने मंथन करना कि उन्होंने क्या गलती की। हमारी गलती निकालने के बजाय खुद की गलती गिनिए, क्योंकि एक बार हम उसको तोड़ के आए थे तो आप बहुत लोग कह रहे हैं कि बीसी में क्यों नहीं तोड़ दिया, उन्नीसी में क्यों नहीं तोड़ दिया। एक बार हम तोड़ के आए थे तो मुझे बहुत समझना पड़ता। जब मेरा गर्दन कर, जब नाक से ऊपर पानी जाती है तब आपको छलांग लगाना पड़ता है, तब आपको उठना पड़ता है, नहीं तो आप मर जाइएगा। तो नाक से ऊपर पानी चली गई थी। नीतीश कुमार जी ने जितना बर्दाश्त किया, नीतीश कुमार जी अब भी बर्दाश्त करते, लेकिन उनके विधायक और एमपी लोगों ने, एमएलसी लोगों ने विधायक नहीं किया, राज्यसभा के सदस्यों ने, उन लोगों ने कहा कि अगर आप नहीं करिएगा तो ठीक नहीं होगा। अगर आप उस मीटिंग में होते सौरभ जी तो देखते किस तरह का विद्रोह था।
जी जी
नीतीश कुमार जी पहली बार अपने विधायक और इसके साथ के में उनको दबना पड़ा और मजबूरी में फिर उन्होंने, क्योंकि वो खींचते उनको, आप जानते हैं ना कि वो अपने इमेज और संवेदनशील कितने हैं, वो आदमी अचानक से कुछ नहीं कर सकता।
जी। आप लोग भाजपा से दो दो हाथ करने को तैयार हैं।
अरे हमको भाजपा से क्या मतलब है?
तो फिर आरसीपी सिंह से मतलब है।
हमारा हमारा लालू जी कहते हैं कि ढोलक बजेगा धिन धिन और एक के ऊपर तीन तीन, तब पचहत्तर परसेंट हम है, पच्चीस परसेंट वो है, तो दो दो हाथ क्या करना है, हवा में उड़ जाएंगे।
हाँ,
चालीस की चालीस सीट हम जीतेंगे बिहार, और क्या।
Loksabha में।
<laughs> उनको मैंने हमने कहा कि हमारे पास पचहत्तर परसेंट, उनके पास पच्चीस परसेंट है, तो कैसे जीतेंगे?
हाँ,
एक सीट भी बता दें, एक सीट पटना साहिब का भी सीट बता दें कि वो कैसे जीतेंगे।
आप लोग क्लीन स्वीप कीजिएगा।
क्लीन स्वीप, चालीस का चालीस।
आरसीपी सिंह क्या करेंगे?
हाँ, और हमारे जीत का स्थिति होगा जाके झारखंड में पड़ेगा असर, वहां पे भी दस सीट हारेगी भाजपा।
और बंगाल में भी पड़ेगा।
बंगाल में तो बंगाल में तो ममता जी ने ऐसा कर दिया है कि दो सीट मिलना मुश्किल है उनको, जो पिछले बार से।
आरसीपी सिंह का क्या होगा?
देखिए, अब आरसीपी सिंह का कोई काउंट है, कोई उनके बारे में बात करना नहीं चाहता है। क्या मतलब है?
खत्म।
अरे आप देखिए, जासूस का क्या होता है?
जासूस का जब काम खत्म, जासूसी का काम खत्म। आप, हाँ, उनका उनका टाइम था, उन्होंने कोशिश करी हम लोगों को खत्म करने की, जितना कर सकते थे किया, उसके बाद चले गए।
सब खत्म हो गया,
अब तो मुझे लगता है कि भाजपा भी उनको नहीं पूछेगी, क्योंकि काम ही खत्म हो गया बिहार में। बिहार में ऐसा गठबंधन बना है, <laughs> ऐसा गठबंधन बना है कि कोई दिखेगा नहीं।
काम खत्म हो गया।
और आरसीपी जैसे लोगों को लेंगे भाजपा वाले तो और प्रूफ हो जाएगा, तो जो 20-25% मैं वोट कर रहा हूं वो घट के 20% हो जाएगा।